Hare Krishna. पहले हम लोग मंगलाचरण करेंगे। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकयाः चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरुश्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं त्वं सजीवं साद्वैतं सावधूतं पर्यनशयितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपदान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। नमयों विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिन् इति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे श्रीगौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषशून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्नाय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्यनाम्ने गौरित्विषे नमः। पंचदत्मात्मकं कृष्णं भक्तरूपस्वरूपकं भक्तावतारं भक्ताख्यां नमामि भक्तशक्तिकम्। नमस्ते गिरिराजाय गोवर्धननामिने अशेषक्लेशनाशाय परमानन्ददायिने। हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिका कान्त श्रीराधाकान्तो नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगीं राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। नीलाचलनिवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्रसुभद्राभ्यां श्री जगन्नाथाय ते नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौर भक्त वृंद। Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। मुखं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपाहतमहं वन्दे श्रीगुरुं दीनतारिणं परमानन्दमाधवं श्रीचैतन्यम् ईश्वरम्। ॐ जन्माद्यस्य यतः अन्यातितदस्तर्थेषु अभिज्ञस्वराट् तेने ब्रह्महृदजादिकवये मुह्यन्ति यत्सूरय। तेजो वारि मृदां यथ विनिमयो यत्र त्रिसर्गं मृषाः धाम्ना स्वेन सदन्यस्य कुहकं सत्यं परमधीमहि। नाम संकीर्तनं यस्य सर्वपापप्रणाशनं प्रणाम दुःखशमनस्वं नमामि हरिं परं। हरि ओं तत्सत्। जय जगन्नाथ।
श्री जगन्नाथ नीलाद्रि शिरो मुकुट रत्न है दारु ब्रह्मण घनश्याम प्रसीद पुरुषोत्तम प्रफुल्ल पुंडरीकाक्ष लवणाब्धि तटामृत गुटीकोदर मांग पाहि नाना भोग पुरंदरा निजाधर सुधादायिन इंद्रद्युम्न प्रसादिता सुभद्रा लालन व्याघ्र रामानुज नमस्तुते गुंडीचा रथयात्रादि महोत्सव विवर्धना भक्तवत्सल वंदे त्वां गुंडीचा रथमण्डनं दीनहीन महानीच दयाद्रिकृतमानस नित्य नूतन महात्मदर्शिन चैतन्य वल्लभः। महाम्बुधिस्तीरे कनकरुचिरे नीलशिखरे वसन प्रासादान्त सहज बलभद्रेण वलिना सुभद्रा मध्यस्थ सकल सुरसेवावसरदो जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। जो महोदधि तट के किनारे कनकोज्ज्वल स्वर्ण से चमकता हुआ नीलगिरी नीलाचल पर्वत के शिखर में एक राज प्रसाद के अंदर अपने बलदेव दाऊजी भैया के साथ और सुभद्रा को मध्य में स्थापन करते हुए अवस्थान कर रहे हैं। सारे सुरगण को वे अपने सेवा का अवसर प्रदान कर रहे हैं, समस्त भक्तों को कृपा दृष्टि दे रहे हैं। ऐसे श्री जगन्नाथ देव मेरे नयन पथ के पथिक हो जाए। श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा चक्र जी की जय, जगन्नाथपुरी धाम की जय, श्री जगन्नाथ भगवान की जय। तो आज बहुत ही खुशखबरी है, बहुत ही शुभ एक खबर है, वो है कि सुप्रीम कोर्ट ने भगवान जगन्नाथ जी का श्री गुंडीचा रथ यात्रा को ग्रीन सिग्नल दे दिया। हम लोग जानते थे जो भी साधुगण हैं वे भगवान की कृपा के ऊपर ज़्यादा विश्वास करते हैं। अगर जो ये नहीं होता तो पता नहीं क्या होता। भगवान का भी बाहर आना बहुत ज़रूरी था और सभी जितने भी आचार्य लोग भारतवर्ष में हैं, जितने भी भगवान जगन्नाथ के भक्तगण हैं, उनकी इच्छा को भगवान ने आज स्वीकृति दे दी और आ, सुप्रीम कोर्ट ने ये परमिशन दे दिया। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि जगन्नाथ जैसे ही बाहर आएंगे, जितना भी दुख, जितना भी त्रास इस संसार में चल रहा है, शायद उसका शमन होगा। वैसे भी जो भविष्यवाणी थी वो है एक सूर्य ग्रहण से दूसरा सूर्य ग्रहण तक बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन रहेगा, तो वो हो गया, कंप्लीट हो चुका ऑलरेडी। और दूसरा है कि जस्ट शायद दो दिन पहले भगवान कृपा से, अनुकंपा से कोरोना का दवाई निकला है। भगवान सबको सद्बुद्धि दे, सब इस इस औषधि को शक्ति दे ताकि कोरोना का विपत्ति टली जल्दी से जल्दी, सब लोग नॉर्मलाइज्ड हो भगवान के अनुकंपा से। लेकिन बात यह है कि भगवान ने जिस शिक्षा के लिए ये इतना कुछ किया, शायद वो शिक्षा सबको मिला है, इसमें थोड़ा सा संदेह है। लोग सुधरें, प्रकृति को प्रेम करना सीखें। प्रकृति का नुकसान हमारा नुकसान है, ये जान के अपना लाइफस्टाइल को एक नया दिशा दें। यही हम लोगों का प्रार्थना है कि इस चीज़ से कुछ सीखें लोग। भले ही आज कोरोना है, कल नहीं रहेगा, लेकिन ऐसी विपत्तियां आती रहेंगी अगर हम लोगों ने अपना ये सेल्फिश एटीट्यूड चेंज नहीं किया। हम लोग का सेल्फिश एटीट्यूड का जो परिधि है वो दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, उसको अगर कम नहीं किया तो प्रकृति हम लोगों को कम कर देगी इस संसार से। ये प्रकृति का एक बहुत बड़ा रिवेंज था हमारे ऊपर, और ये शा-, शायद सिर्फ ट्रेलर था, इससे भयानक कुछ हो सकता है। तो बुद्धिमान मनुष्य लोग इसका अवश्य ही एक इंट्रोस्पेक्शन करके कुछ शिक्षा ग्रहण करेंगे, ऐसा आशा करता हूँ। और भगवान जगन्नाथ इन सबको सद्बुद्धि दे, भगवान जगन्नाथ सबको कृपा दे, ताकि सभी लोग सभी जीवों के प्रति दया हृदय में धारण कर सके। तो आज का जो कथा है वो है गुंडीचा मार्जन और भगवान भक्तों के जग, भगवान जगन्नाथ के साथ भगवान के भक्तों का जो लीला हुआ था, कुछ कुछ लीला समय परिधि के अनुसार मैं बोलने की कोशिश करूंगा। तो गुंडीचा रथ, गुंडीचा रथ मार्जन एकदा आज एक्चुअली गुंडीचा मार्जन का डे भी है, और गुंडीचा मार्जन ये भगवान चैतन्य महाप्रभु ने एक विशेष आदर्श मय लीला का प्रदर्शन किया था अपने जीवन काल में, जब तक वो धाम में थे।
सोचिए कि उस समय कितना सुंदर होगा जब सचल जगन्नाथ और अचल जगन्नाथ एक गोपी प्रेम में विरह कृत जगन्नाथ जो अचल जगन्नाथ है और एक कृष्ण प्रेम में विरहकृत जगन्नाथ जो कि गौरांग महाप्रभु सचल जगन्नाथ बोलते हैं, दोनों जगन्नाथ एक साथ ही एक ही वरंड पर आ, उपस्थित हैं। सोचिए वहां पे प्रेम का क्या विस्फोट हो रहा था उस समय, क्या तरंगी होंगी, क्या वाइब्रेशन होगा जब महाप्रभु संकीर्तन, पहली बार जब महाप्रभु का संकीर्तन सुना राजा प्रताप रुद्र ने, तब राजा का राजप्रसाद में हमेशा कोई ना कोई कीर्तनी आता है, कोई ना कोई गायक, कोई ना कोई म्यूजिशियन आता ही रहता था। उन्होंने बहुत कुछ सुना था, लेकिन ऐसा हरिनाम संकीर्तन कभी नहीं सुना था। तो वे छत से देख रहे हैं राजा प्रताप रुद्र, और देख के सार्वभौम भट्टाचार्य से पूछ रहे हैं कि ये अद्भुत जो मधुर कीर्तन है, ये मैंने कबू कभी भी नहीं सुना, कबू नहीं सुनी, कभी भी नहीं सुना, ये क्या है, दिव्य ध्वनि क्या है? तो भट्टाचार्य जी ने आ, उनको रिप्लाई दिया कि चैतन्य सृष्टि प्रेम संकीर्तन, ये भगवान चैतन्य महाप्रभु उनके शुद्ध पार्षदगण भगवान को हृदय से उत्कंठित भाव से उनका नाम को पुकार रहे हैं और वे लोग रो रहे हैं। उनका प्रेम का स्वभाव शब्द ध्वनि के साथ मिलकर पूरे वातावरण गुंजायमान कर दिया है, वो प्रेम संकीर्तन। हाँ, कहते हैं कि आ, जिसका हृदय जितने मात्रा में शुद्ध होता है उसके मुंह से हरिनाम उतने मात्रा में इफेक्टिव होता है। और यहाँ पे तो महाप्रभु स्वयं भगवान परम विशुद्ध तत्व और सभी लोग विशुद्ध भक्त, सोचिए उनके मुंह से जब हरिनाम निकला होगा तो हरिनाम का प्रभाव क्या है। प्रभाव आप लोग देख ही रहे हैं कि हरिनाम अभी कुछ सालों पहले श्रील prabhupada जी के द्वारा पूरे पृथ्वी मंडल में फैल गया। एक जगह हरिनाम हुआ था श्रीवास आंगन में, वहां से आया नवद्वीप, भारतवर्ष में कुछ जगह पे, फिर पूरा पृथ्वी में ठहर के वो उसका जो प्रेम सागर है, प्रेम की तरंग है, वो चारों तरफ फैल गई। हाँ, गोलोकेर प्रेमधन हरिनाम संकीर्तन, भगवान को प्रेम से पुकारना, यही नाम जप और संकीर्तन का आ, सही विधि है कि हे कृष्ण अभी और रहा नहीं जाता, आप आइए। Hare Krishna, हे कृष्ण आप आइए। तो उच्च भगवान हम लोग इस हरिनाम Hare Krishna महामंत्र के साथ भगवान के चरणों में बहुत दीनाति दीन हृदय रख के हम लोग शरणागत होते हैं और पुकारते हैं जोर के जोर से। लाइक द्रौपदी ने पुकारा था हाथ से, हे वासुदेव हे गोविंद, भगवान तुरंत आए थे। गोपियों ने पुकारा था रास लीला में जब भगवान अंतर ध्यान हो गए थे। तो ये प्रेम संकीर्तन श्री जगन्नाथ जी का ही लीला से महाप्रभु वहां पे गए और जगन्नाथ जी की कृपा से ही ये प्रेम संकीर्तन पूरे विश्व भर में फैला। तो ये दिव्य लीला है वही कृष्ण विरह में व्याकुल कृष्ण का, और एक है सेव्य जो राधा विरह में उनका कृष्ण स्वरूप है, जो जगन्नाथ जी का स्वरूप है। तो एक बार क्या हुआ, ये श्री चैतन्य चरितामृत में मध्य लीला में द्वादश परिच्छेद में इसका वर्णन किया गया है। हम थोड़ा सुनेंगे, उसके बाद हम लोग भगवत भक्तों की कथा करेंगे। कि एक बार महाप्रभु दक्षिण यात्रा से लौट के आ गए और प्रताप रुद्र महाराज बहुत आकुल व्याकुल हृदय जब से सुना है भगवान महाप्रभु का लीला, उनको सपने में देखा, उनका संकीर्तन सुना, उनके भक्तों का सब कुछ वो सुन रहे हैं, दिन रात महाप्रभु का लीला सुन रहे हैं, जगन्नाथ की लीला सुन रहे हैं। अच्छा, महाप्रभु भी क्या कर रहे हैं, जगन्नाथ की लीला ही प्रकाश कर रहे हैं। एक कृष्ण खुद प्रकट हुए थे बहुकाल पूर्व में महाराज इंद्रद्युम्न के द्वारा, और एक कृष्ण अभी प्रकट हुए हैं अद्वैताचार्य के पुकारने पर और कलयुग का युग धर्म प्रचार करने के लिए। Hare Krishna. तो महाप्रभु ने ये लीला के माध्यम से सिखाया कि पहले आप चित्त को दर्प, चित्त रूपी दर्पण को मार्जन कीजिए, बहुविध सेवा कीजिए। और मैंने पहले भी कहा है कि गुरु के आज्ञा पालन करते हुए हम लोग अगर एक महत्वपूर्ण सेवा को संपादन करते हैं और गुरु को डिपेंड होते हैं, तभी हम लोग शुद्ध हो पाते हैं। तो महाप्रभु यहाँ पे लीला किए, यह गुंडीचा मार्जन लीला। गुंडीचा यानी जहाँ पे गुंडीचा देवी का श्री मंदिर है। भगवान ने कहा था कि मैं हर बार आषाढ़ी द्वितीया में गुंडीचा मंदिर में यात्रा करूंगा, जो वृंदावन स्वरूप है।
चल रहा है। वृंदावन स्वरूप ये गुंडीचा, इसका मार्जन लीला के द्वारा भगवान सिखा रहे हैं कि सेवा के द्वारा बहुत परिश्रम करते हुए, जैसे ग्रंथ वितरण, जैसे प्रचार, भगवान के लिए कुकिंग, भगवान का श्री विग्रह अर्चन, समस्त सेवा, सब सेवा prabhupada जी ने अपने ISKCON मंदिर में उसका एक प्रदर्शन किया है ताकि सब लोग अनुप्राणित हो वो सेवा करने के लिए, ताकि उनका चित्त रूपी जो दर्पण है वो शुद्ध हो सके, मार्जित हो सके। तो दक्षिण देश लौटने के बाद एक बार क्या हुआ, जगन्नाथ रथ यात्रा निकट हुआ, तो परीक्षा पात्र, मैंने कहा है कि परीक्षा पात्र होता है एक छत्तीस नियोगी में से एक नियोगी जो सबको सेवा अलॉट करते हैं। तो जगन्नाथपुरी में ऑब्वियसली हमेशा, जैसे अब कुछ दिन पहले भी आ, सेवा अलॉट हुआ सब लोगों को, सब नियोगियों को। तो ऐसे सेवा जब अलॉट हो रहा था तो महाप्रभु ये परीक्षा पात्र से एक सेवा लिए, एक विशेष सेवा, जिस सेवा के प्रति शायद किसी का ध्यान नहीं था कभी भी। तो महाप्रभु स्वयं भगवान खुद के श्री मंदिर को मार्जित करके सिखा रहे हैं कि कैसे अपने हृदय को मार्जित किया जाता है। तो भगवान आएंगे गुंडीचा में, तो महाप्रभु क्या किए कि ये परीक्षा पात्र नियोगी से क्या हुआ, परीक्षा पात्र नियोगी से सेवा मांग लिया। क्या सेवा? एक गुंडीचा रथ यात्रा मार्जन सेवा, कि गुंडीचा मंदिर को मैं आज साफ करूंगा। तो परीक्षा पात्र तो डर गया कि राजा ने तो बोला था कि आप जो सेवा मांगे आपका आज्ञा शिरोधार्य करे, लेकिन ये शायद आपकी योग्य सेवा नहीं है भगवान, आप क्यों ये सेवा करेंगे? यही फर्क है भगवान के भक्त में और मायावादियों में। मायावादी लोग कोई सेवा नहीं करते, इसलिए अंततोगत्वा उनके अहंकार के द्वारा उनका पतन हो जाता है। लास्ट में पॉलिटिक्स में, लास्ट में वही क्या बोलते हैं, जितने राजकारण तंत्र में उनका मन लग जाता है। हम्म, उनको ना ही भगवान से मतलब है, ना ही आध्यात्मिक जीवन से। प्रवचन बड़े ही देंगे, छंद को उपनिषद इत्यादि उपनिषदों का वही शुष्क प्रवचन और शारीरिक भाष्य शंकराचार्य जी का, वहां से मायावाद प्रवचन देंगे अवश्य ही और सिद्धांत शिक्षा देंगे, लेकिन हृदय द्रवित नहीं होगा कभी भी। भक्त माने वो सेवा, प्रेम जब होता है ना किसी के हृदय में, प्रेम सेवा के माध्यम से प्रकाशित होता है।
गुरु के प्रति प्रेम प्रकाशित होता है उसका आज्ञा पालन करके, तभी आप समझ सकते हैं कि गुरु का प्रेम करते हैं। अगर आप प्रेम नहीं करते तो आप गुरु के लिए, prabhupada के शिष्य लोग अपने गुरु महाराज के लिए कितना रिस्क उठाए लाइफ में, सब कुछ छोड़ छाड़ के आके prabhupada की सेवा में लग गए और गुरु का आज्ञा पालन किए। गुरु के प्रति प्रेम का प्रकाश है। माँ प्रेम करती है अपने बच्चों से, सारा दिन माँ बिना पैसों के लगी रहती है, उसको कोई, कोई, अ, सैलरी नहीं है, उसका कोई छुट्टी नहीं है, उसका कोई मे डे नहीं है। एक दिन मदर डे मना लिया, माँ तुम ही ये हो बस। मदर डे फादर डे जो अभी चल रहा है मैं देख रहा हूँ, अरे तो सारा जीवन रहना चाहिए, सारा दिन रहना चाहिए। हाँ, गुरु पूर्णिमा का गुरुजी, गुरु, गुरुदेव गुरुजी चिल्लाएंगे। <laughs> हाँ, कोई मतलब नहीं है। ये अनुभूति हृदय के स्पंदन के साथ होना चाहिए। हाँ, तो ये प्रेम का स्वभाव है, ये सेवा। हम लोग भगवान को सेवा करना चाहते हैं तो हम लोग चाहते हैं कि भगवान, जैसे हमारे ये जो माता जी लोग हैं, मैं देखा इनका, स्पेशली जो रीता माता जी हैं, आ, और भी जो हमारे यहाँ पे जो भक्तगण हैं, बूचू की माँ, फिर चंपा माता जी, फिर कुसुम माता जी, सुनीता माता जी, और जो, आ, झांपी की जो दोस्त हैं जो फूल भेजती है नित्य, ये लोग सेवा किए जा रहे हैं चुपचाप। रुनु माता जी, ये लोग को सेवा का टेस्ट मिल गया है। आ, भगवान के लिए बहुत प्रेम परवश कुछ बनाना ये सेवा है कि मैं अपने कृष्ण को बनाने वाली, कृष्ण के लिए बनाने वाली। मैं देखता हूँ ये जो झांपी माता जी के जो फ्रेंड जो फूल देने के लिए आता है डेली डेली चुपचाप फूल देके जा रहा है बहुत सारा मात्रा में। बारिश हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, लेकिन वो नित्य फूल दिए जा रहा है। तो वो चाहे या ना चाहे उसका सुकृति बढ़ रहा है, भगवान उसका कृपा कर रहे हैं। भगवान किस सेवा से प्रसन्न हो जाए, किसको क्या कृपा कर देगा वो कौन जानता है। लेकिन सेवा का स्वभाव है भगवान के लिए कुछ करना, प्रेम का स्वभाव है कि भगवान के लिए कुछ सेवा करना। सेवा करने माध्यम से ही सब लोग तुष्ट होते हैं। हाँ, गुरु का आज्ञा मानने से गुरु प्रसन्न होता है, सिर्फ मुंह से कुछ बोलने से उसका कोई लाभ नहीं होता है। वो वैसा ही है, वो एक प्रतारक चीटिंगबाज जो होता है उसके, उसके चरित्र को डेवलप कर देता है अगर मुंह से कुछ बोलता है तो। करके दिखाना, मुंह से बोलना, दोनों अलग-अलग शोर हैं। हम्म। तो भक्ति में अवश्य ही ये करने में ज़्यादा ध्यान होना चाहिए। हाँ, कुछ करना है। जैसे prabhupada के शिष्य लोगों ने कहा, prabhupada ने आ, अपने गुरु के लिए किया, prabhupada के शिष्य लोगों ने prabhupada prabhupada के लिए किया। ये है एक आदर्श उदाहरण। तो चैतन्य महाप्रभु ने ये सेवा ले लिया, ये मंदिर मार्जन का, और देखने भी लगे, ये एक उनका टेस्ट भी था कि सब भक्त लोग कैसा सेवा करते हैं। हाँ, तो ये महाप्रभु का जो जीवनी है, स्पेशली श्री चैतन्य चरितामृत में जो जो लीला दी गई है, वो भक्त का प्रैक्टिकल लाइफ में जो एप्लीकेशन क्या क्या करना चाहिए, कैसे उसका स्वभाव, उसका आचार आचरण सदाचार, उसका उठना बैठना, इस सब का जो डिटेल है ये इधर दिया गया है। इसलिए इसको सब सर्वोपरि पराकाष्ठा में कहा गया है कि ये जो ग्रंथ है ये सर्वोपरि ग्रंथ है। भागवतम के बाद ये पढ़ना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ प्रेम का आदान प्रदान किया गया है। कैसे प्रेमी प्रेमी भक्त आचरण करते हैं उसका यहाँ व्याख्यान किया गया है। तो मैं समय नहीं लूंगा, ये पढ़ूंगा। तो महाप्रभु ने उन लोगों से परीक्षा और राजा के सेवक उनसे दो चीज मंगाए। एक है घट, घट यानी कलश, पहले तो बक, बकेट नहीं था तो कलश ही था, और संगमार्जन या झाड़ू, कि तुम नया सौ कलश लेके आओ और सौ संगमार्जनी लेके आओ। तो आज गुंडीचा जो बेदी है या गुंडीचा गार्डन है, वो हम लोग भगवान का एकदम शुद्ध करेंगे, साफ करेंगे। बस जिस दिन आषाढ़ी शुक्ल प्रथमा है, यानी रथ यात्रा के पहले दिन, महाप्रभु सुबह सुबह उठ के जगन्नाथ दर्शन किए, अपना साधना भजन जो करना था वो किए, सब भक्त लोग को बुलाए और श्री हस्ते आरे दिन प्रभाते लइया निज गण, श्री हस्ते सবার अंगे लेपिला चंदन, श्री हस्ते दिल सबारे एक एक मार्जनी, सबगण लइया प्रभु चलिला আপনি। गुंडीचा মন্দিরে গেলা করিতে মার্জন, প্রথমে মার্জনী লইয়া করিল শোধন, ভিতর মন্দির উপর সকল মাজিল, সিংহাসন মাজি পুনঃ স্থাপন করিল, ছোট বড় মন্দির কইল মার্জন শোধন, পাছে তৈছে শোধিল শ্রী জগমোহন। চারিদিকে শতভক্ত সংমার্জনী করে, আপনি শোধেন প্রভু শিখান সবারে।
প্রেমোল্লাসে শোধনে লয়েন কৃষ্ণ নাম, ভক্তগণ কৃষ্ণ কহে করে নিজ কাম। ধুলি ধূসর তনু দেখিতে শোভন, কাহা কাহা অশ্রু জলে করে সংমার্জন। ভোগ মন্দিরে শোধন করি শোধিল প্রাঙ্গণ, সকল আবাস ক্রমে করিল শোধন। তৃণধূলি ঝিকুর সব একত্র করিয়া, বহির্বাসে লইয়া ফেলায় বাহির করিয়া। এই মত ভক্তগণ করি নিজ বাসে, তৃণধূলি বাহিরে ফেলায় পরম হরিষে। প্রভু করে কে কত করিয়াছ সংমার্জন, তৃণধূলি দেখাইলে জানিব পরিশ্রম। সবার ঝেঁটান বোঝা একত্র করিল, সবা হইতে প্রভুর বোঝা অধিক হইল। এই মত অভ্যন্তর করিল মার্জন, পুনঃ সবাকারে দিলা করিয়া বন্টন। সূক্ষ্ম ধূলি তৃণ কাকর সব করহ দূর, ভালো মতে শোধন কর প্রভুর অন্তপুর। সব বৈষ্ণব লইয়া যবে দুইবার শোধিল, দেখি মহাপ্রভুর মনে সন্তোষ হইল। আর শত জন শত ঘটে জল ভরি, প্রথমেই লইয়া আছে কাল অপেক্ষা করি। জল আনো বলি যবে মহাপ্রভু কহিল, তবে শত ঘট আনি প্রভু আগে দিল। প্রথমে করিল প্রভু মন্দির প্রক্ষালন, ঊর্ধ্ব অধ ভিত্তি গৃহ মধ্য সিংহাসন। খাপড়া ভরিয়া জল ঊর্ধ্বে চালাইল, সেই জলে ঊর্ধ্বে শোধি ভিত্তি প্রক্ষালিল। শ্রীহস্তে করেন সিংহাসনের মার্জন, প্রভু আগে জলে আনি দেয় ভক্তগণ। ভক্তগণ করে গৃহ মধ্যে প্রক্ষালন, নিজ নিজ হস্তে করে মন্দির মার্জন। কেহ যান কেহ জল আনি দেয় মহাপ্রভুর করে, কেহ জল দেয় তার চরণ উপরে। तो अभी महाप्रभु ने क्या किया कि महाप्रभु सभी भक्त को चंदन दिया। ये कितना सुंदर वैष्णव आचरण है, देखिए। ये सनातन धर्म का बहुत बड़ा एक आ, सुंदर नियम है, सबको रिसीव करना, सबको आप्यायन करना। ये हम भारतवासियों से जैसा कोई नहीं जानता। इतना आप्यायन किया कि लोगों ने हम लोग को लूट लिया, <laughs> लोगों ने हमारे ऊपर राज कर लिया, लोगों ने हमारे ऊपर अत्याचार कर लिया। इतना हम लोगों का माने एक रिसेप्शन जो है वो वर्ल्ड क्लास लेवल का, ऐसा कहीं पर भी नहीं होता है।
तो क्या सुंदर रिसीव देखिए, ये कहीं पे नहीं होता है। चंदन दे के सब भक्तों को महाप्रभु ने खुद अपने हाथों से माथे में चंदन दिया और भगवान का महाप्रसाद दिया और सबको एक एक झाड़ू दिया कि चलो गुंडीचा में अभी सेवा करेंगे। और महाप्रभु ने सबको कहा देखो हमारा पहला सेवा रहेगा, हम लोग झाड़ू मार के जितने भी कंकड़ पत्थर, जितने भी तिनके, जो भी कुछ यहाँ पे बिखरा हुआ है गार्डन में, अंतपुर में, मंदिर, मंदिर के छत पे जितने भी जाले लगे हुए, जो भी कुछ है सब पहले साफ करेंगे। एक बार नहीं, दो बार करेंगे। पहले बार में जो, जो कचरा होता है वो बहुत, अ, स्थूल होता है, तो वो निकाल लो, फिर सूक्ष्म रूप से फिर झाड़ू मारेंगे हम लोग। तो महाप्रभु सब लोग झाड़ू मार, सब झाड़ू मारने लगे। और जब महाप्रभु झाड़ू मार रहे हैं तो वो धूल जो महाप्रभु घर में, महाप्रभु के दिव्य देह में लगा हुआ है, तो महाप्रभु का शोभा, जैसे भीष्मदेव ने स्तुति स्तुति किया था कृष्ण को देख के, जब भीष्म को मारने के लिए कृष्ण ने चक्र उठाया था, मैं, आ, रथ का पहिया उठाया था, तब कृष्ण का जो अंग में धूल इत्यादि लग के जो कृष्ण का शोभा हुआ था, ठीक वैसा शोभा आज महाप्रभु के दर्शन में है। सब लोग देख के आ, विस्मित हो जा रहे हैं महाप्रभु का ये रूप दर्शन करके, और महाप्रभु कृष्ण गुणगान कर रहे हैं, सेवा कर रहे हैं। इस सेवा करने का एक विधि है, जब भी हम भगवान की सेवा करें, भगवान का नाम उच्चारण करें या उनका लीला, उनके लिए कुछ गाना गाते हुए सेवा करें, तो सेवा का और चांद चांद लग जाएगा। और एक और मैं उपाय बोलता हूँ, सेवा अच्छा कैसे होगा कि श्रीमती राधा रानी से प्रार्थना कीजिए, राधा रानी तुम्हारे कृष्ण के लिए हम लोग सेवा करने जा रहे हैं, हम लोग को सही मति देना कि हम लोग ध्यान पूर्वक, यानी जो सेवा कर रहे हैं वो कृष्ण को खुशी करने के लिए कर रहे हैं, ये चलता रहेगा मन में और सेवा करते रहेंगे। ऐसा सेवा करने के बाद आपका क्या एक्सपीरियंस होगा ये मुझे आके कहिएगा, देखिएगा आपको उस सेवा से क्या संतुष्टि मिलता है। तो महाप्रभु कृष्ण का चिंतन कर रहे हैं, कृष्ण कृष्ण गा रहे हैं और सब लोग भी कृष्ण कृष्ण बोल रहे हैं। महाप्रभु सबको बोले दिखाओ तो, और महाप्रभु अपने आ, अंग वस्त्र में सारा धूल इकट्ठा किए हैं, जो भी उधर झाड़ा है, बोले बुलाए सब लोग, ये सब लोग इधर आओ, आज पता चला तुमने कितना परिश्रम किया, तुम लोगों ने कितना परिश्रम किया, दिखाओ कितना कितना धूल तुम लोगों ने इकट्ठा किया है। तो जब सबका धूल इकट्ठा किया गया, सब लोगों का, सोचिए महाप्रभु का धूल उससे भी ज्यादा हुआ अकेले का।
और महाप्रभु बहुत खुश हुए अंतर में। और यहाँ पे लिखा हुआ है, एई मत अभ्यंतर करिला मार्जन। महाप्रभु हृदय से पवित्र, उन, उनका अंतकरण बहिकरण दोनों ही समान है, पवित्र बपू। तो अपने पवित्र बपू, अपने पवित्र अंतकरण जैसे उन्होंने पूरा सुंदर मंदिर को मार्जन कर दिया। हाँ, ये शुद्ध चेतना का एक प्रकाश है। इंग्लिश में कहावत है कि godliness is next to cleanliness. पवित्रता से ही भगवत प्राप्ति। भगवान तो पवित्र वस्तु है ना, पवित्रता से ही भगवान का, भगवान को पाने का रास्ता खुलता है। इसलिए बोलते सत्वगुण में आना। गंदे रहना, बॉडी से दुर्गंध आ रहा है उसमें चलते रहना, शैबी लगना, फिर ब्रश नहीं करना, नहाने से कतराना, ये सब तमोगुणी गुण है। मैंने देखा है बहुत लड़कों का ये सब स्वभाव है। तो जानिए आप भगवान से बहुत दूर हैं, एक गुण आपके पास है तो आप जितना भी कुछ कर लो नाटक, लेकिन आप भगवान से दूर हो, भगवान को हृदय स्मरण स्मरण नहीं कर पाओगे। जितना साफ सफाई आप रखोगे बाहर अंतकरण में, बोलते हैं ये हमारे गुरुजी बोलते थे, जिसका अंतकरण साफ है ना, सही मायने में साफ, वो बाहर भी वैसे करके रखता है, उसका चेतना बहुत उच्च होता है। हम्म, जिसका अंतकरण गंदा है उसको फर्क नहीं पड़ता यहाँ जाला लगा हुआ है, उसको फर्क नहीं पड़ता बुक कहीं पे रखा हुआ है, कुछ भी कहीं पे रखा हुआ है, उसको फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि अंतकरण बहुत गंदा है कामना वासना से। ये विज्ञान है। इसलिए भक्त माने पहला ट्रेनिंग हमारे गुरुकुल मायापुर में होता है, ये क्लीनिनेस का ट्रेनिंग।